मेरा नाम पूचन है काम से कर रहे हैं हमें तीन महीने हो गया काम करते हुए हम पर बहुत मजार आया है जैस्री राम दोस्तों अभी मैं आचुका हूँ आयोध्या रेलवेग केंट रेलवे स्टेशन है और यहां से अभी हम निकलेंगे जन्व भूमी को और स्री राम जन्व यहां पर देख सकते हैं 80-90% मतर यात्री दर्शन करने के लिए हैं अभी में रेलवे स्टेशन मतर गया हूं आप यहां से 10-20 रूप्या लगेंगे निकलेंगे जन्व भूमी को और बने रहे हैं लाइक सब्सक्राब जरू करते हैं कि ब्लोग तग रहा होने वाला है देख यहां से आपको जो है राम जन्व भूमी नया घाट के लिए सर्जीव नजी के लिए आपको ओटो लेना पड़ेगा जैसे कि मैं यहां देख सब्सक्राइब बहुत सारे जितने भी आ रखे हैं सब धालूर भक्तिव जन्व सब्सक्राइब ले रहे हैं और साथ में जो है यहां पर बुल्टिंग एरिया जो भी मिरल वेश्टेशन का है अच्ट्रेक्चर ऐसा बना हुआ है और जैसे मैं भी यहां पर पूश्टाच किया हूं पैसे तो ज्यादा दिमांड कर रहे हैं पचास रूपया जो कि तीस इल क्या हूं में चाहिए यहां तो आईएगा तो तो लिए जाता है तो आप सको साथ में जुरूप बना करके यही आईएगा जीक सकते अब यहां समसा निकले चौराहा के और चौराहा से ओटो लिक्सा समीड जाते है इसलिए चौराहा के तरफ दिकल को रहा हूं अब जो कि यहां पर आप आगे में देख सकते हैं वेलकम जाना है अफनान करना है नहीं करना परेंगा तो जैसे मैं यह विक्सा पर गएका इसलिए अब में दोस्ते यहां से जेए पावन नगरी आपका त्वालक करता है लिखा हुआ है मतलत अच्छा लग रहा है यहां पर पहुंच कर नहीं आप पर दोस्तों आज पार असमाम करने के बाद हम सब सिर्व राम जन्म भूमी के और निकलेंगे मंदिर कोर और हनुमान घड़ी होते हुए देख सकते हैं आगे चलते हैं नाएंगे यादा असनान करेंगे और यह देख से दिनने जारा मतलब जबरदस्त है और चलिए आगे दिखाते हैं बने रहे हमारे साथ और आगे आप तो कि अपरे उप्रे भी लाए हैं चेंज अब बुछा है कि आए अब दो बहुत तक्राइब शुचा बिद जादा हुएगा नहीं लेकिन बहुत ज्यादा है आगे गरेगा आट एह न रही देखा दाखाली होगा इसका दो भी बहुत है करेंगे तो टक्राब भी देखों हुए कि करना दो है और यहां से बाबाजी से देख सकते हैं अब निकलेंगे नया घट के लिए हनुवान गड़ी के लिए फिर वहां से आगे चलेंगे राम जी के दर्सन करने के लिए देख सकते हैं यह है नया घट कर देख सकते हैं तो अपना बाल को समझ लिए मतलब वो कर देता हूं तो यहां पर वैजे से देवघर गए थे जो भी वारत जो थी लिंग में से जहां जहां भी जाते हैं वहां पर कटवा लेते हैं देख सकते हैं अधा किलोमीटर के दूरी पर है नया घट से अधा किलोमेटर के दूरी पर है स्री राम जी का जन्व भूमियस्तानेयने मंदिर वह दो आप सब को दिखाएंगे बने रही एक हमारे साथ कंद तक और बांकि हमारे एसाइस का जो भी सेक्रोटी टीम है उसमें बात किया हूं सब्सक्राइब कर दिखाएंगे और बांकि यहां से बस फ़रा हाप किलोमीटर दूरी पर है जन्व भूमी तो वहां पर हम चलेंगे और बांकि आगे का भी हम दिखाएंगे नजारा सामने में निखा हूए बोड बना हुआ है तो चलिए हम आभी आपको रेच चलते हैं कि बने रहेगा हमारे तक जैसे सामने में देख सकते हैं सिरी हुनमान गडी जो आपको सर्यूग नदी और सरी राम जी के मंदीर के बीच में परता है यह और वह लोगन नदी से देर्ट किलुमेटर के दूरी पर है आपको यह हुरुमान गड़ी देख सकते हैं बस यहां से हाफ किलुमेटर के दूरी पर यह सिरीराम जन्म भूमी मंदिर तो दोस्तों यहां पर मैं जैसे आया दिल को तो बहुत सुकून मिल रहे लेकिन भी इतना है जो मत्को तीन छार लाक लोगं परतीु धिन यहां पर दर्षन करने आते हैं ईंडिया के हर सिटे से यसे नहीं है जो एक दो अस्टे है तोटन से शकतिस आते हैं नल आते हैं सरधालव आते हैं भक्त जना से यह लिए हवार भासा बोलते हैं हर लॉंग वेज में आते हैं यहां पर मेरे को तो बहुत अच्छा लगा दोस्तों और जैसे मैं आगे बढ़ता गया बढ़ता गया यह अब पता जो कि अंदर मंदू जाते हैं इतना भी मतलब यह बहुत ही रहाँ चार से पॉच लाक लोग आते हैं और यह बच्छे में जोड़ा आगे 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 आँ रामंदीर के एक और यहां पर यहां पर वहां कंपलेश हो जाना लगा लगा लाइन देजिए हैं अफिर न परचाल भी प्यालेता है आप देखें यहां अब लास्ट बेरियर कर आगे आँ यहां पर मैं अपना मुझे लोगा शमीज करके अपना यूनिफूम पहन के अंदर जाहूं का आपने दर्सम कर लेकिस और मेरा सब्सक्राइब कर वाद यह लेजा परके बहुत अच्छा अब लगता है यहां के अगरे पराज़ें जवान बुजूर्द हर अंदर में मतलब यार क्या बताए डैली में तो बूरा हाल हो जाता है जहोर तो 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 निकाले जाते हैं फिर अबुलेसर रते उसमें लगाया जाता है और यह बिश्ट क्या है नजारा है यार यह लेजा जाता है और आपको देखा गया तो यहां पर लास्ट इसमें लाट हो जाने के बाद अंदर जाता है अब दर्शन थिजी और में मुझे जम्मा होग उन्यों लेजा पाए अब हम हमारे से क्रीश्टी गार से बात करें जे क्या कैसी यहां पर दीखी करते हैं तो चली आप तमस सकते हैं यहां का मजारा आप चलिए लोग बात करता हूं हमारे तीन से बात करता हूं अब हैं यहां पर दूटी कर रहे हैं और हमें साथ नहीं हैं हमेंगे तीन महींने वो गया काम करते हुए हमको बहुत मजारा आया अए यहां पर कितने मैंपावर है हमारे यहां पर 600 पलस और दोस्तों आप सब एकर कना चाहिए आने वाले आने वाले समय में हो सकता है यहां पर हमारे हो सकता है यहां पर करते कि आपका रहता है और दोस्तों देख सकते हैं पीछे में इतना लएने लगे हुए लेकिन यह बाहर रहा है कि यह लिए रोका जाता है अचाहां अचाहां दोस्तों बहुत ही खथरना मेहनत बाई लोग इतना है मत बताईए मत बताईए इतने मत लाथों के संकियां परती दिन आते हैं सब को सम्हालना भाई तबका यही काम रहता है कभी नहीं है और थर्फ तकर नहीं है चाही तो पिर यह जो है यहाँ पर आठ गंटे का रीटूटी रहता है कल दिलागब कितना है मिल जाता है ठीक हा की मिलता है और ठीक ही मिलता हुगा अचा और क्या अलग वेदा पेसलीटी क्या सब है आपसों यहाँ पर प्रभवान के दर्वार में सब फेल्सिक्टी फेल्सिक्टी ही है कुल लेक पाई था खतरनाग भी रहा बाए लोर भाई बाई करना है यार अब टर्भी यह उपावर पताने इसे काभू करता है इतना स्कुरुटी में पावर पताने अचेशा थो में पावर है लेकिन इतना मत्रवसारी का आलू आते हैं दर्शन करने कि लिए मत्पुचिये कि हमारे जवान किस तरह से भूती करता है मेरा तो दर्सन हो गया किसी तरह अंदर जा करके कर दिये यूनिपूर तहन ना पारा मेरा यह सब भाई ऐसा ऐसा मतलब एक सो एक सो ग्रूप चोड़ते हैं जर्सान करने की बादिया ऐसा क्यों दोस्तो बात करते हैं जो अईोध्या राम दर्षन करने के कि लिए आईएगा कितना खर्चा पडंटी तो आपको चाहे अःपटिया ऑं मेरा मेरा चाहे जयोंब भाने का शुद्य especially कि आते थे दौका प дост技you तो पास में ही है आप अगर आयोध्या केंट रेल बैस्टेशन उतरते हैं तो वहां से आपको 30-50 रुप्य किराया लगेगा आयोध्या राममंदीर आपको तहां उतरते हैं रेल बैस्टेशन तो आप पैदली आ करके सीधा सर्यूग नदी जा सकते हैं और ज्यादा करके तो 30-40 रुप्य आपका बच जाएगा तो यह हो गया अगर बात किया आप ही कौंट कर सकते हैं और कहां कहां कितना हो सकता है तो चलिए दोस्तों सब से पहले जैसे आप रेल बैस्टेशन उतरते हैं तो आप सीधा सर्यूग न दी जाहिएगा नहाने के लिए नया घाट उसे जाहिए नहाने के लिए असनान करने के बाद जो है आपको सीधा हुनमानगटी के लिए निकलना है वहां से 1.5 km के दूरी पर पैदर निकलना है आपको पैदल ही लगवग चलते हैं बहुत वीर रत बहुत तो आपको कप्रे तो भाही नहीं कम से कम होना चाहिए वहां करने के लिए ने कपरे अपने घर से भी खरीद के ला सकते हैं तो फिर वहां से आप जो है यह अगर रेल्वे स्टेशन केंट उतरते तो आपको सर्यूग नदी यानि नया घाट पहुचने फिर वहां से आप आईएगा हुनमानगटी नहाने एसनान करने के बाद तो आपक संकरने के बादे से आप निकल लिएकए तो वहां से थिरा इसosphला किलोमेटर क दूरी पर है स्री राम जनम भूमी और वहां पे आपको जाना थो वह आपको परसां अर्षा चर्श्ता नहीं है आपको शिर्फ जाना है दर्सन करना तो फीर आपको जो है फीर आप दर्सन कीज़े और दर्सन करने में आपको हर्मान गळी में अगर भीर लगेगा तो तो नहीं है तो जादा रहेगा तो चार-पॉँच गणटा भी लगेगा फिर आप आप अपने टेम मैनेज करना परेगा कुछ नो कुछ खाना पिना परेगा तो आप आप देख लीचेगा फिर वहां सुर्मंगरी से जैसे राम मंदिर को निकलेगा आपको तीन से चार घटा वहां पर भी लगेगा उसे ज्यादा भी लग सकता है तो इतना भी चार-पांच चेकिंग पोस्ट रहता है मुबायल जमा करो लोकर फिरी वाली राते जहां पर अपना पैसे तो छोड़े लोग नहीं है राम मंदिर में तो यह आप करने के बाद आप जैसे दर्शन कीजिए और फिर आईएगा तो खाना उना खाईएगा और में आपका खाना खा सकते हैं और जो है लंज कर सकते हैं और उसके बाद जो है बात करते हैं रहने का रूम का तो रूम सबसे बड़ा इंपोर्टेंट रहता है रूम यहां पर अभी बहुत सारे बेडिंग बन ही रहा है कंप्लीट नहीं बना हुआ किसी भी धर्म अधिया सकता है रूम एक दिन के रहने के लिए पिर आपको खाना का बात है और परसाद दूसाद लेना है तो अलेगो नवागो देखा ले दोस्तों तो आपको दोस्तों आपको देखा दे तो टोटली खर्चा 2000 से पलस परेंगे 2000 कम से कम मिनिमूम उससे ज्यादा जितना आप जा सको खर्चा कर सको आपके बहुत बढ़ा मेला भव्य जग जीसे लगा लगा रहता है दोस्तों बस यहीं है आप भी आए जरूर दर्शन करें बहुत अच्छा लगा दिल को सुगून मेंता है तो दोस्तों लाइक सब्सक्राइब कर जीएगा अगर अच्छा लगे तो आपको जो है मिनिमूम दो हजार से तीन जार तक में जो है कंप्लीट हो जाएगा यात्रा दोस्तों फिलालवेक लिए तना ही जैहीं जै भारत